Chhattisgarh में BJP 12 सितंबर से चुनावी अभियान परिवर्तन यात्रा का जोर शोर से आगाज करने का दावा कर रही थी, लेकिन जब रैली शुरू करने का समय आया तो BJP को जोरदार झटका लगा है। यहां तक कि रैली को हरी झंडी दिखाने के लिए Amit Shah भी नहीं आए। अब कांग्रेस इसे लेकर BJP को ही घेरने में जुट गई है। तो क्यों Chhattisgarh नहीं पहुंचे Amit Shah, देखते हैं ये रिपोर्ट। BJP ने Chhattisgarh में परिवर्तन यात्रा का आगाज किया। यात्रा को हरी झंडी दिखाने आना तो केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah को था और उनके इंतजार में राज्य के सभी बड़े नेता दंतेवाड़ा पहुंच गए थे, लेकिन Amit Shah ही नहीं पहुंचे क्योंकि रैली में भीड़ ही नहीं जुट पाई। राज्य में BJP की हालत पहले से ही खराब बताई जा रही है और इसका असर रैली स्थल पर भी दिखाई दिया। कुर्सियां खाली दिखाई दी, जिसे लेकर कांग्रेस ने BJP को घेर लिया। कांग्रेस की Chhattisgarh इकाई ने सोशल मीडिया साइट एक्स पर लिखा, बड़ी खबर, भाजपा की कथित परिवर्तन यात्रा फ्लॉप, दंतेवाड़ा में नहीं पहुंची जनता, Amit Shah का दौरा रद्द। Amit Shah नहीं पहुंचे, उनकी जगह BJP के प्रदेश प्रभारी ओम माथुर की मौजूदगी में यात्रा प्रारंभ की गई और Amit Shah की जगह रैली में Smriti Irani पहुंची। अब कांग्रेस इसे फ्लॉप शो करार दे रही है, दावा कर रही है कि खाली कुर्सी देखकर ही शाह नहीं आए, जबकि पहले BJP की ओर से दावा किया जा रहा था कि केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah दंतेवाड़ा में मां दंतेश्वरी मंदिर में पूजा अर्चना के बाद यात्रा को हरी झंडी दिखाएंगे। बाद में Amit Shah वहां एक जनसभा को संबोधित करने वाले थे, लेकिन अचानक ही उनके सभी कार्यक्रम रद्द कर दिए गए। db live ki report.